Hello friends, welcome to RACEVA ACADEMY, the race of champion. Guys, हमारे पास जस्ट अभी अभी एक पेपर कोड आया है। आप देख सकते हैं इस पेपर का कोड है thirty Y one Y one, asset number. और इसका आंसर की हमेशा RACEVA ACADEMY प्रोवाइड करता है। जैसा कि आप जानते हैं क्या, जैसे पेपर आता है उसका सॉल्यूशन हम फटाफट लेकर आते हैं और आपको क्विकली एक अच्छा रिस्पांस देते हैं ताकि आपके माइंड में जो भी उलझनें थी वो तुरंत समाप्त हो जाती हैं। तो गाइज वैसे ही अभी आप देखिए सॉल्व कीजिए इस पेपर को कि ये पेपर कैसा है। देखिए सेक्शन नंबर वन हम सॉल्यूशन पे चलते हैं। तो क्वेश्चन नंबर पहला क्या कह रहा है, क्वेश्चन था आपका कि if one of the zeros of the polynomial x square plus three x plus k is two then the value of k पूछ रहा था। तो के की वैल्यू गाइस होगी माइनस टेन। क्या होगी? माइनस टेन, जी हाँ। और इसको आप सॉल्व कर सकते हैं, वहाँ पे एक्स जो वैल्यू पुट कर दीजिए आपको सॉल्यूशन मिल जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेकंड पे आइए, क्या कह रहा था, the total number of factors of a prime number is, तो इसका आंसर होगा सी ऑप्शन यानी टू। ठीक है guys, next question, question three कह रहा है कि the quadratic polynomial the sum of whose zeros is minus five and their product is six, then the equation, क्या वही इक्वेशन पूछा तो इक्वेशन आपका होगा ऑप्शन नंबर ये सही होगा, यानी x square plus five x plus six. ठीक है गाइस, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर कह रहा है कि the value of k for which the system of equation x plus y minus four is equal to zero and two x minus plus four y is equal to three has no solution is, इसका ऑप्शन होगा बी सही। जी हाँ, बी सही। तो गाइज मैं बता दूं, अगर अच्छा लग रहा हो आपको, कोई भी फ़ायदा इससे हो रहा है थोड़ा सा भी, तो आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम चलते हैं फाइव नंबर पे। फाइव नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है गाइज, फाइव नंबर कह रहा है, देखिए फाइव कह रहा है the H C F and the L C M of twelve twenty one fifteen respectively. तो पहले मैं बता दूं एच सी एफ आपका होगा थ्री, एल सी एम होगा फोर हंड्रेड ट्वेंटी। ओके, नेक्स्ट पे आइए, क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या कह रहा है, the value of x for which two x, x plus ten and three x plus two are the consecutive terms are in A P. Arithmetic x की वहाँ पर वैल्यू होगी six. Next question seven number, the first term of N A P is P and the common difference is Q, then its tenth term is, इसका टेंथ टर्म क्या होगा, तो गाइस इसका टेंथ टर्म होगा पी प्लस नाइन क्यू, यानी ऑप्शन नंबर सी क्या होगा, करेक्ट होगा। अब नेक्स्ट चलते हैं एट नंबर पर। एट नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन कह रहा है कि the distance between the point a cos theta plus b sine theta comma zero and zero comma a sine theta minus b cos theta. एक आप पेपर लेके बैठिए, मैं बताऊंगा आज पेपर लेके बैठ के मिलान कीजिए, मिलान कीजिए इसका, तब जाके सही होगा। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी under root a square plus b square.
और, और भी पेपर मैंने डाल रखे हैं, आप देख सकते हैं जाके, और भी आंसर आप मैच कर सकते हैं वहाँ से। क्वेश्चन नंबर आया आ जाइए, if the point P K comma zero divides the line segment dividing the point A two comma minus two and B minus seven comma four in the ratio one ratio two, तो वन रेशियो टू में कह रहा है, तो then the value of K, तो के की वैल्यू गाइस यहाँ पे दे रखा है, आप देख सकते हैं माइनस टू। ठीक है गाइस, इसका आंसर ये होगा। अब आइए क्वेश्चन नंबर इलेवन और ट्वेल्व आपके लिए हम छोड़ रहे हैं, इसको आप कमेंट करके ज़रूर बताएं कि इसका आंसर क्या होगा। ठीक है, आप चाहें तो इसका सोल्यूशन भी भेज सकते हैं। व्हाट्सअप नंबर जो है RACEVA ACADEMY का nine six two eight double zero four seven zero. और कोई पेपर का सॉल्यूशन चाहते हैं तो भी आप यहाँ से क्या कर सकते हैं, मिल जाएगा आपको। तो आपको जैसे आप के लिए हर तरीके से प्रयास किया जा रहा है कि हर तरीके से आपको सॉल्यूशन दिया जाए, हेल्प किया जाए। नेक्स्ट आइए क्वेश्चन नंबर थर्टी। क्वेश्चन नंबर थर्टीन क्या कह रहा है, अब देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन कह रहा है कि A B C is an equilateral triangle of a side two A, then length of one of its attitude altitude is, इसका एल्टीट्यूड होगा क्या, under root three A, under root three A. ठीक है, अब नेक्स्ट आइए, नेक्स्ट क्या कह रहा है कि question number fourteen, cos eighty upon sine ten plus cos fifty nine into cosec thirty one, इसकी वैल्यू होगी टू गाइस, आंसर इसका होगा। नेक्स्ट फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन का the value of sine square theta plus one upon one plus tan square theta क्या होगी, तो इसकी वैल्यू वन होगी, और जो और में करके दिया है उसकी भी वैल्यू वन ही होगी। नेक्स्ट आइए क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, the ratio of the length of a vertical rod and the length of the shadow is one ratio under root three, find the angle of elevation of the sun of the sun at the moment, इसका एलिवेशन होगा थर्टी डिग्री। नेक्स्ट आइए सेवनटीन कह रहा है कि two cones have their height in the ratio of one ratio three and radii in the ratio three ratio one, what is the ratio of their volume, तो इसका रेशियो होगा one ratio one. Next question number eighteen आप कर लीजिए। नाइनटीन कह रहा है कि a die is thrown once, what is the probability of getting a number less than three, और में भी करके दे रखा है, तो इसका मैं बता दूं कि जो डाई थ्रोन वंस बार फेंका जा रहा है उसका होगा वन रेशियो थ्री, और जो सेकंड वाला और करके दिया क्या कि if the probability of winning a game is zero point zero seven, what is the probability of losing it, तो उसकी प्रोबेबिलिटी होगी जीरो पॉइंट नाइन थ्री। जी गाइस यही सही होगा, बिल्कुल यही आंसर सही होगा। और ट्वेंटी नंबर कह रहा है, ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन ये कह रहा है कि if the mean of the first n natural number is fifty then find the n, तो एन की वैल्यू आपको निकालनी थी। ठीक है फ्रेंड्स, इसका आंसर ट्वेंटी नाइन होगा। जब फार्मूला अप्लाई करेंगे आप तो आपका आएगा ट्वेंटी नाइन।
तो फ्रेंड्स ये था ट्वेंटी क्वेश्चन का सॉल्यूशन। आई होप आपको बहुत ही पसंद आया होगा। और आप पहले अपने आप को मैच करें, जाके पेपर, पेपर एक साइड रखें, फिर ये वीडियो देखें, एक एक क्वेश्चन मैच करें और देखिए कि इसका सॉल्यूशन क्या होगा, क्या करके आए हैं आप। तो आप काउंट करिए कितने मार्क्स का जो वन वन नंबर का है कितना सही है, और कमेंट करके बताएं सर हमारा ट्वेंटी आउट ऑफ नाइनटीन सही है, सेवनटीन सही है, जो भी आपने ईमानदारी से किया है बिल्कुल आप करके आए, ठीक है। तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।